बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने जा रहे हैं 11th class physics chapter number 6 fluid dynamics. और आज का जो हमारा टॉपिक है वो टॉपिक है जी application of Bernoulli equation that is blood flow. तो चलिए स्टार्ट करते हैं बच्चों इस टॉपिक को। स्टार्ट करने से पहले आपसे ये कहूँगा कि यहाँ पर हमने इस टॉपिक को इस तरह से मॉडिफाई किया है कि इससे पंजाब बोर्ड के स्टूडेंट्स, के पी के के, फेडरल के तमाम स्टूडेंट जो है वो भरपूर फ़ायदा उठा सकते हैं। जो फेडरल बोर्ड के स्टूडेंट्स हैं वो लास्ट में ये जो sphygmomanometer है इसके बारे में नहीं पढ़ेंगे। के पी के के स्टूडेंट जो हैं उनकी बुक में भी ये नहीं है, लेकिन फेडरल के लिए ये मसला है कि उन्होंने पंजाब की बुक को भी फॉलो करना है, वहाँ से भी उनका पेपर बन सकता है। इसलिए मैंने दोनों को मर्ज करके एक ही टॉपिक बना दिया। पंजाब वालों के लिए ये कंप्लीट है, फेडरल बोर्ड वाले भी इसको कम्प्लीटली सीख सकते हैं, ठीक है। अगर के पी के वाले जो स्टूडेंट्स हैं वो चाहें तो ये sphygmomanometer का जो टॉपिक लास्ट में है इसको आप स्किप कर सकते हैं, ठीक है, और बाकी चीज़ें जो है वो आप अंडरस्टैंड कर लें। अगर सीखना चाहते हैं तो आपकी मर्जी है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अब मसला ये आता है कि सारे का सारा टॉपिक जो है वो थ्योरेटिकल है, इसको याद करना, इसको पेपर में लिखना थोड़ा सा आ, मसला बन जाता है, पॉइंट स्किप हो जाते हैं। तो आप ऐसा किया करें, इस तरह के जो पैराग्राफ होते हैं उनके आप पॉइंट्स बना लिया करें। जैसे मैंने यहाँ पे कुछ पॉइंट्स मेंशन किए हैं कि पहले हम बात करेंगे ब्लड की विस्कोसिटी के बारे में, फिर ब्लड के प्रेशर के बारे में बात करेंगे, blood pressure की टाइप्स, डायस्टोलिक, सिस्टोलिक क्या होता है उसको डिस्कस करेंगे। उसके बाद फिर हम थोड़ी सी बारीकियों में जाएंगे आगे की तरफ, ठीक है। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं जी नंबर वन पॉइंट ब्लड विस्कोसिटी की। ब्लड विस्कोसिटी क्या होती है जी? देखिए, ब्लड जो है वो एक इनकम्प्रेसिबल फ्लूइड है, यानी अगर आप इस पर प्रेशर लगाएंगे तो ये अपना वॉल्यूम रिड्यूस नहीं करेगा, उसे हम बोलते हैं इनकम्प्रेसिबल फ्लूइड। इसकी जो विस्कोसिटी होती है नॉर्मली वाटर के इक्वल ही होती है, लेकिन इसमें जो शामिल होते हैं रेड ब्लड सेल्स वो इसकी विस्कोसिटी को बढ़ा देते हैं। रेड ब्लड सेल्स 50% अमाउंट इसकी शामिल होती है तकरीबन इसके अंदर। तो उससे क्या होता है, उससे ये होता है कि फिर इसकी विस्कोसिटी 3 से 5 गुना बढ़ जाती है एज़ कंपेयर टू वाटर। तो ब्लड जो है वो एक विस्कस फ्लूइड के तौर पे वर्क करेगा, ठीक है। ये एक विस्कल विस्कस फ्लूइड है जिसकी विस्कोसिटी होती है, ठीक है, ओके। उसके बाद हमने बात करनी है जी blood pressure की। blood pressure क्या होता है स्टूडेंट्स? आप सब जानते हैं प्रेशर कहते हैं फोर्स अपॉन यूनिट एरिया। किसी यूनिट एरिया के ऊपर जो फोर्स लगाई जाती है उसे प्रेशर कहते हैं सिंपली, ठीक है। अब आप देखिए एक एक बाइक की ट्यूब ले लें, आप एक साइकिल की ट्यूब ले लें, जब उसमें हवा नहीं होती तो वो ऐसे बिल्कुल चपटी पट्टी की तरह होती है। जब हम उसमें हवा भर देते हैं, हवा भरने से क्या होता है? हवा भरने से ये होता है कि वो उसको इन्फ्लेटेड रखती है, फुलाए रखती है उसको, उसकी एक सर्कुलर शेप आपको नज़र आएगी। अब ऐसा क्यों होता है? क्योंकि उसके अंदर जो एयर है वो एयर इसकी वाल के ऊपर एक फोर्स एग्जर्ट करती है। तो किसी एरिया पर फोर्स लगे तो उसको हम प्रेशर कहते हैं। तो वो प्रेशर बनाती है और उसकी एक प्रॉपर जो है वो शेप, इन्फ्लेटेड शेप आपको नज़र आती है। इसी तरह से ब्लड भी एक फ्लूइड है और वो खून की नालियों में से जब गुजरता है, ठीक है, तो वो उनको फैलाए रखता है, उनकी वाल्स के ऊपर भी वो एक प्रेशर एग्जर्ट करता है और उस प्रेशर को हम क्या बोलते हैं, blood pressure, क्योंकि ब्लड जो है वो इन वेसल्स के ऊपर एक प्रेशर एग्जर्ट कर रहा है, उसको हम blood pressure कहते हैं। स्टूडेंट, blood pressure की दो हमारे पास टाइप्स होती हैं, एक हाई blood pressure, एक लो blood pressure, ठीक है। एक को हम बोलते हैं सिस्टोलिक blood pressure, एक को हम बोलते हैं डायस्टोलिक blood pressure. जब दिल धड़कता है ना तो एक मरतबा ब्लड का प्रेशर जो है वो ऊपर जाता है, एक मरतबा ब्लड का प्रेशर जो है वो नीचे आता है, ऊपर नीचे वेरी करता है। अब आप जब भी डॉक्टर के पास जाते हैं, blood pressure को चेक कराते हैं उसको, तो वो आपको दो वैल्यूज़ देता है। अगर आपका blood pressure नॉर्मल है तो वो कहेगा 120 और 80 है, ठीक है। अब 120 क्या है, उसका मैक्सिमम, मैक्सिमम प्रेशर कहाँ तक गया, 120 तक, और मिनिमम के कहाँ तक गया, मिनिमम जो है जी वो हमारे पास तकरीबन 80 तक, अगर आप नॉर्मल blood pressure में हैं तो, ठीक है। तो ये आपको दो रीडिंग दी उसने, सही है। तो उसी दो रीडिंग में जो मैक्सिमम वाला होता है वो हमारा होता है सिस्टोलिक और मिनिमम वाला होता है डायस्टोलिक। थोड़ा सा हम इसकी डिटेल भी देख लेते हैं ताकि आपको पता चल जाए। जो बायो के स्टूडेंट्स हैं उनको तो पता है सब चीज़ों का, लेकिन जो इंजीनियरिंग के स्टूडेंट्स हैं उनके लिए मसला होता है, या जो कंप्यूटर पढ़ के आए हैं। जो हमारा इंसानी दिल है ना, उसके अंदर चार चैम्बर होते हैं, एक ये वाला, दूसरा ये वाला, ये दोनों बोलते हैं एट्रिया, ठीक है, right atrium and left atrium, ठीक है, ओके। नीचे वाले जो ये जो वी शेप आपको नजर आ रहे हैं, इनको वेंट्रिकल्स कहा जाता है, लेफ्ट एंड राइट, ओके। तो एट्रियम और वेंट्रिकल आपने देख लिया। अब इसमें जो राइट साइड होती है इसका काम होता है जी दिल की तरफ, दिल से खून भेजना लंग्स की तरफ और लंग्स से खून को लेके आना दिल की तरफ, ठीक है। और जो ये वाली साइड होती है इसका काम ये होता है कि पूरी बॉडी की तरफ जो है वो ब्लड को सप्लाई करना। अब ये जो वेंट्रिकल है ना, वेंट्रिकल, लेफ्ट वेंट्रिकल, जब ये सुकड़ता है ना, सुकड़ता है तो उसके अंदर ब्लड जो है वो ये पंप करता है ब्लड को बॉडी के पार्ट्स की तरफ, सारे पार्ट्स की तरफ जो है वो पंप करता है। उस वक्त वेसल्स के अंदर जो प्रेशर होता है उसको हम सिस्टोलिक प्रेशर कहते हैं, ठीक है, सिस्टोलिक प्रेशर। डायस्टोलिक प्रेशर क्या होता है, जब ये लेफ्ट वेंट्रिकल रिलैक्स हो जाता है, अब खून वापस आ रहा है, दिल की जानिब खून आ रहा है, ठीक है, तो वापस आते हुए क्या होता है जी, फिर उस वक्त जो ब्लड blood pressure होता है उसको हम क्या बोलते हैं, उसको हम बोलते हैं डायस्टोलिक, ठीक है। दो वैल्यूज होती हैं इसकी, एक नॉर्मल पर्सन के अंदर जो सिस्टोलिक blood pressure होता है वो 120 टॉर होता है और जो डायस्टोलिक blood pressure होता है वो 80 टॉर होता है, राइट, ओके जी। तो ये हमने देख लिया। अब आपकी बुक के अंदर ना कुछ स्टेटमेंट इस तरह से लिखी हुई है कि जो हम फूड वगैरह खाते हैं उसमें कोलेस्ट्रॉल होता है, कोलेस्ट्रॉल का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा हम करते हैं, तो खून की नालियों के अंदर जो कोलेस्ट्रॉल जो है वो इकट्ठा होना शुरू हो जाता है ब्लड वेसल्स के अंदर, जिससे क्या होता है ब्लड वेसल्स जो है वो नैरो हो जाती हैं, ठीक है। अब जब ये ब्लड वेसल्स नैरो होती हैं तो इसके अंदर से जो फ्लो करने वाला ब्लड है वो ब्लड अपनी वेलोसिटी को बढ़ा देता है। आपको पता है एक पाइप के सामने हमने ऐसे अंगूठा रखा था, उसका एरिया कम किया था, तो उसमें से फ्लो करने वाला वाटर जो है उसने अपनी स्पीड बढ़ा ली थी, ठीक है। तो according to equation of continuity जब खून की नालियों में वो प्लग से जम जाता है या वो कोलेस्ट्रॉल इकट्ठा हो जाता है तो वो उसका पाथ नैरो कर देता है, बारीक कर देता है। अब एरिया कम होगा तो एरिया कम होने से क्या होगा, एरिया कम होने से उसमें से फ्लो करने वाला जो फ्लूइड है वो अपनी वेलोसिटी को बढ़ा देता है। अब फ्लूइड जब अपनी वेलोसिटी को बढ़ा देता है तो फ्लूइड की वेलोसिटी बढ़ने से क्या होता है, अकॉर्डिंग टू bernoullisequation, एक फ्लूइड जो किसी पाइप से फ्लो कर रहा है अगर वो अपनी वेलोसिटी को बढ़ाएगा तो वहां प्रेशर ड्रॉप हो जाता है। फिर दिल को बहुत ज़्यादा काम करना पड़ता है उस प्रेशर को मेंटेन रखने के लिए, ठीक है। और कहा गया है आपकी बुक के अंदर एक स्टेटमेंट है, जिस स्टेटमेंट की वजह से मैंने ये डिटेल सारी लिखी है। वो स्टेटमेंट ये है कि अगर आर्टरी का जो रेडियस है वो हाफ रह जाए, वन बाय टू, तो फिर जो दिल है उसको प्रेशर को मेंटेन करने के लिए तकरीबन सोलह गुना ज़्यादा काम करना पड़ेगा, ठीक है। अब ये सिक्सटीन का डिजिट कैसे आया, क्यों आया, ये डिटेल के साथ आपको मैंने बताना है, ठीक है। और इसके पीछे जो कंसेप्ट है वो भी बताऊंगा। आप बेशक इसको याद ना करें, इसको लिखें नहीं पेपर में, लेकिन आपको पता, क्योंकि कुछ स्टूडेंट क्वेश्चन करते हैं कि सर ऐसा कैसे पता लग गया हमें सिक्सटीन परसेंट, तो वो डिटेल आपके साथ शेयर करनी है, आप बस समझ लीजिए और चाहें तो उसको लिखें, नहीं लिखना चाहते तो कोई बात नहीं है, बस आप इतना याद रखें जितना आपको बुक में बताया गया है। अब वो जो बात की गई थी कि जब रेडियस वन बाय टू हो जाएगा तो दिल को जो है वो तकरीबन टू रेस्ट पावर फोर, ठीक है, टू रेस्ट पावर फोर का फैक्टर बताया गया था, इतने गुना जो है वो यानी सोलह गुना, ठीक है, ज़्यादा वर्क करना पड़ेगा। तो वो किस तरह से होगा वो आपको सिखाता हूँ अभी मैं, ठीक है। चलिए जी देखते हैं। हमने देखा था इक्वेशन ऑफ कंटिन्यूटी में कि rate of flow of volume, यानी कि वॉल्यूम जो फ्लो करता है किसी पाइप से विद रिस्पेक्ट टू टाइम वो कांस्टेंट रहता है, लेकिन ये था फॉर एन आइडियल फ्लूइड, ठीक है, कि फ्लो, वॉल्यूम फ्लो रेट जो है आपके पास कांस्टेंट रहेगा। अब ब्लड तो एक आइडियल फ्लूइड की तरह बिहेव नहीं कर रहा, इसकी तो विस्कोसिटी होती है और अच्छी खासी विस्कोसिटी है, पानी से तीन से पाँच गुना विस्कोसिटी होती है, मैंने सबसे पहले आपको ये बताया। तो इसके ऊपर आप ये कंसेप्ट इस्तेमाल नहीं कर सकते। इसके ऊपर फिर हम इस्तेमाल करते हैं जी पॉइज़ुले लॉ, ठीक है। पॉइज़ुले लॉ जो है वो क्या कहता है, वो कहता है कि जो rate of flow of volume है, ठीक है, rate of flow of volume वो बराबर होता है delta P pi R raised power four by eight eta L. अब ये क्या चीज़ें हैं, सिर्फ एक बार सुन लीजिए, बेशक इस फॉर्मूले को मत लिखें, लेकिन आपका कंसेप्ट क्लियर करना ज़रूरी है कि सिक्सटीन का डिजिट कैसे आया, ठीक है, कि जब रेडियस को हमने वन बाय टू कर दिया तो। सुनिए, इसमें डेल्टा पी क्या है, चेंज इन प्रेशर, एक पाइप है या वेजल है, ठीक है, उसमें से जो वॉल्यूम फ्लो करके जा रहा है उस वॉल्यूम का फ्लो रेट डिपेंड करता है जी किसके ऊपर जी, डेल्टा पी पी मतलब प्रेशर, दोनों तरफ प्रेशर का चेंज, पाई की वैल्यू आपको पता है, आर यहाँ पर रेडियस है, एट भी एक नंबर है, ईटा क्या वो उस फ्लूइड की विस्कोसिटी, कोफिशिएंट ऑफ विस्कोसिटी जो उसमें से फ्लो करता हुआ जा रहा है, और एल क्या उस पाइप की, उस वेसल की लेंथ है, ठीक है। तो ये फार्मूला बताया हमें पॉइज़ुले लॉ ने, ठीक है। अब बाकी चीज़ें छोड़ें, सिर्फ इसमें ये देखें कि ये जो rate of flow of volume है वो इस रेडियस के साथ डायरेक्ट रिलेशन में है, क्योंकि दोनों डिनोमिनेटर में, सॉरी नोमिनेटर में है, ठीक है। तो यहाँ पर हमने ये लिखा कि डेल्टा वी बाई टी जो है वो प्रोपोर्शनल है आर एस टू पावर फोर के, ठीक है। अब अगर आप देखें कि वेजल का जो प्रेशर, जो उसका रेडियस है वो हाफ हो जाए, ठीक है, one by two, one by two, ठीक है। तो ये देखें जी, वन बाई टू का स्केयर ले लें, ठीक है, पावर फोर ले लें, क्योंकि यहाँ पर पावर फोर है आर की, तो ये क्या बन जाता है वन ओवर सिक्सटीन। तो इससे क्या होगा, वॉल्यूम फ्लो रेट सोलह गुना कम हो जाएगा, वॉल्यूम फ्लो रेट सिक्सटीन टाइम कम हो जाएगा। अगर वेजल का रेडियस हाफ हो जाए तो वॉल्यूम फ्लो रेट इस पॉइज़ुले लॉ के मुताबिक वो सोलह गुना कम हो जाता है। अब जब वॉल्यूम फ्लो रेट सोलह गुना कम हो जाएगा ना, तो वॉल्यूम फ्लो रेट के सोलह गुना कम होने से उसके अंदर जो फ्लो करने वाली फ्लूइड है उसकी वेलोसिटी सोलह गुना बढ़ जाएगी। अब उस फ्लूइड की वेलोसिटी अगर बढ़ेगी तो वहाँ प्रेशर सोलह गुना कम हो जाएगा। उस प्रेशर को मेंटेन करने के लिए फिर दिल को जो है वो सोलह गुना ज़्यादा काम करना पड़ेगा। ये वजह है, that is why if the radius become half then the heart would have to increase the pressure sixteen time. सोलह गुना ज़्यादा काम करके उसको वो प्रेशर बढ़ाना पड़ेगा। ये जो सोलह का डिजिट आया ना, बेसिकली यहाँ से आया, ठीक है। तो अब आपको ये समझ आ गई होगी कि रेट ऑफ फ्लो ऑफ जो वॉल्यूम है वो प्रोपोर्शनल होता है आर रेस टू पावर फोर के, ठीक है। तो अब इसको मैं एक और एंगल से बताता हूं कि आपने कहीं मिक्स नहीं कर देना rate of flow of volume को और स्पीड को। अक्सर स्टूडेंट इसको मिक्स कर देते हैं। देखें, rate of flow of volume का मतलब है कि पर सेकंड कितना वॉल्यूम फ्लो करके जाता है आगे, ठीक है, और वेलोसिटी मतलब फ्लूइड किस स्पीड से जाता है। मैं आपको एक यहाँ पर एग्जांपल देता हूँ, जैसे हमारे पास ये कोन मेहंदी की बात कर लें, ठीक है, ये एक कोन मेहंदी जिससे हम हाथ पे मेहंदी लगाते हैं। अब इसका आगे से जो ये पाथ है वो बहुत नैरो है, एरिया बहुत कम है, इसमें से जो फ्लूइड पास करेगा वो अगर आप यहाँ से प्रेस करते हैं इसको जोर से तो वो सही वेलोसिटी के साथ आगे आगे मूव करेगा, काफ़ी स्पीड के साथ आगे मूव करेगा। लेकिन एक सेकंड के अंदर कितना मूव कर, कितना फ्लूइड जो है, कितना वॉल्यूम बाहर आएगा, बहुत कम सा, यानी बहुत थोड़ा वॉल्यूम इसका आगे फ्लो करके गया। स्पीड बहुत ज़्यादा है लेकिन rate of flow of volume कम है। तो जब पाथ नैरो होता है तो rate of flow of volume जो है वो कम हो जाता है, यानी वॉल्यूम फ्लो रेट कम हो जाता है। स्टूडेंट फिर सुनिए, ये देखें, ये जो वॉल्यूम फ्लो रेट है ना, वॉल्यूम फ्लो रेट ये कम हो जाता है, वॉल्यूम फ्लो रेट कम हो जाता है अगर रेडियस उस पाइप का आप कम कर देंगे। यहां पर पुट करो ना ज़रा वन बाय टू, हाफ करो रेडियस, तो ये वन बाय सिक्सटीन आएगा। ये देखिए वन बाय सिक्सटीन, तो rate of flow of volume जो है वो डिक्रीज हो गया, one by sixteen, sixteen time decrease हो गया वो, ठीक है। यहां पर हमने रियल लाइफ में भी इसकी एग्जांपल देख ली कि कोन मेहंदी में इसका पाथ बहुत नैरो होता है, रेडियस बहुत कम है इसका। यहां पर इस पॉइंट के ऊपर आप यहां से इसको ऐसे प्रेस करते हैं, इसमें से फ्लूइड बड़ी स्पीड से आगे जाएगा, लेकिन उसका वॉल्यूम फ्लो रेट कम है। क्यों? रेडियस बहुत कम है। उसके बदले में आप थोड़ा सा इसको काटें और अब इसको प्रेस करें, ठीक है, अब फ्लूइड आराम से बाहर आएगा, लेकिन उसके वॉल्यूम जो है ना, वॉल्यूम देखें काफ़ी ज़्यादा, पर सेकंड इतना सा वॉल्यूम आया, पर सेकंड काफ़ी ज़्यादा वॉल्यूम बाहर आया। अब इसकी स्पीड कम थी लेकिन वॉल्यूम फ्लो रेट ज़्यादा था। उसके बाद अगर बिल्कुल इसको ओपन रखा जाए ऐसे, फिर प्रेस करेंगे सारी की सारी आराम से ऐसे नीचे गिरेगी, वेलोसिटी बहुत कम होगी, लेकिन पर सेकंड वॉल्यूम बहुत ज़्यादा फ्लो कर गया। इसलिए मिक्स नहीं करना वॉल्यूम फ्लो रेट को और उसकी स्पीड को, ठीक है। जब रेडियस कम होता है तो रेडियस के कम होने से क्या होता है, इसका जो वॉल्यूम फ्लो रेट है वो कम हो जाता है। वॉल्यूम फ्लो रेट कम होगा लेकिन स्पीड बढ़ेगी। यहाँ पर देखिए रेडियस आपने इसका बढ़ाया, वॉल्यूम फ्लो रेट यानी पर सेकंड वॉल्यूम ज़्यादा बाहर आया है, ठीक है, बात समझ गए, लेकिन स्पीड इसकी थोड़ी कम हो जाएगी। अब इसको और ओपन कर दें ऐसे, अब ये और आराम से ऐसे नीचे गिरेगा, उस स्पीड से नहीं जाएगा जिस स्पीड से ये मेहंदी आगे गई थी ऐसे, लेकिन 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 इसका जो वॉल्यूम फ्लो रेट है वो बढ़ जाएगा, यानी पर सेकंड ज़्यादा वॉल्यूम फ्लो करके जाएगा बाहर को। ओके, तो ये चीज़ें आपने ऑब्जर्व कर ली कि जब हम रेडियस कम करते हैं वॉल्यूम फ्लो रेट कम हो जाता है फॉर एंड विस्कस फ्लूइड। ये रिलेशन किसके लिए है? विस्कस फ्लूइड के लिए। ये जो ब्लड है एक विस्कस फ्लूइड है, ठीक है। तो ये हमने देख लिया। अब उससे क्या होता है जी, इतना 16 टाइम ज़्यादा उसको प्रेशर बिल्ड करना पड़ता है, तो वो हार्ट जो है वो उस तरह से काम कर नहीं पाता, और जब वो उस तरह से काम कर नहीं पाता तो फिर हार्ट अटैक के इश्यूज आते हैं, ठीक है, और जो है वो दिल की जो बीमारियाँ होती हैं, जो डिसऑर्डर्स होते हैं वो आ जाते हैं, ठीक है। ओके जी, तो ये कंसेप्ट आपने सीख लिया। अब ज़रा ये भी देखिए क्या जब एक फ्लूइड जो है वो किसी पाइप से फ्लो करता है, ठीक है, तो रेडियस जो है वो किस तरह से उसके अंदर मैटर करता है, ये भी ज़रा देख लें। अब इसका जो रेडियस है वो हमने थोड़ा ज़्यादा रखा हुआ है। जो फ्लूइड इसमें फ्लो कर रहा है ना, क्योंकि ये फ्लूइड हमारे पास आइडियल फ्लूइड नहीं है, ये रियल फ्लूइड है, इसके अंदर विस्कोसिटी है, और ये ब्लड को ही अगर हम कंसीडर किया जाए, ब्लड इसके अंदर से फ्लो करता हुआ जा रहा है तो उसके अंदर विस्कोसिटी होती है, ठीक है। तो जो ब्लड की लेयर इस पाइप के साथ, ये इस वेजल के बिल्कुल साथ होगी, उसकी वेलोसिटी बहुत कम होगी, जो उससे थोड़ा दूर होगी उसकी वेलोसिटी थोड़ी ज़्यादा होगी, सेंटर वाले की वेलोसिटी सबसे सबसे ज़्यादा होगी, फिर इधर से जो करीब है उसकी वेलोसिटी कम होगी, उससे दूर वाले की वेलोसिटी उससे ज़्यादा, उससे दूर वाले की वेलोसिटी उससे ज़्यादा।
तो देख सकते हैं आप इसकी जो वेलोसिटी ज़्यादा है, इसकी वेलोसिटी ये जो करीब करीब होते हैं वो, वो जो है वो स्लो हो जाते हैं। अब अगर पाइप नैरो होगा तो उसके अंदर 10 या 5 अगर लेयर्स पास कर रही हैं, 10-5 में से 2-3 को वो स्लो कर दे और बाकी 5-7 को आगे जाने देगा। और अगर और नैरो पाइप को कर दें जिसमें से 3 से 4 लेयर मूव कर सकती हैं, 2 लेयर तो ऊपर नीचे से ब्लॉक हो जाएंगी और सेंटर में एक ही लेयर फिर आगे फ्लो कर सकती है। इसलिए याद रखें कि एक ऐसा फ्लूइड जिसकी विस्कोसिटी होती है, जो विस्कस फ्लूइड होता है, वो जब किसी पाइप में से पास करता है, ठीक है, तो उसका जो वॉल्यूम फ्लो रेट है वो कम हो जाता है अगर आप उसका रेडियस कम करेंगे, ठीक है। रेडियस कम करने से उसका वॉल्यूम फ्लो रेट कम हो जाता है क्योंकि उसकी जो उसकी उसकी जो वेसल की जो वाल है वो इस फ्लूइड को रोकती हैं, उसको स्लो डाउन कर देती हैं, ठीक है। सेंटर वाली तो आगे चली जाती हैं लेकिन बाद वाली रोक देती हैं। अब अगर ज़्यादा डायमीटर होगा तो ऊपर वाली 2-3 तो रुक जाएंगी लेकिन ज़्यादातर बीच में से पास करती हुई चली जाएंगी। यहाँ से ये भी एग्जाम्पल दे दिया आपको मैंने, ये भी एग्जाम्पल से एक्सप्लेन कर दिया, ठीक है। तो यहाँ पर आपने क्या सीखा, आपने ये सीखा कि एक विस्कस फ्लूइड जब किसी वेजल में से पास करता है, अगर उस वेजल का या उस नाली का, उस पाइप का रेडियस आप कम कर देंगे, रेडियस कम करने से volume flow rate, volume flow rate कम हो जाता है। वॉल्यूम फ्लो रेट जब कम होगा लेकिन फ्लूइड अपनी वेलोसिटी जो है वो बढ़ा देगा, ठीक है। जैसे कौन मेहंदी की हमने बात की थी, इसका हमने पाथ बिल्कुल नैरो कर दिया, इसमें से फ्लो करने वाला जो वॉल्यूम है वो अपनी जो है वो वेलोसिटी बढ़ाएगा लेकिन वॉल्यूम फ्लो रेट जो है वो कम हो जाएगा। और ये किसके लिए है, ये एक विस्कस फ्लूइड्स के लिए है। आइडियल फ्लूइड के साथ इसको मिक्स नहीं करना। आइडियल फ्लूइड के मुताबिक हमने पढ़ा था कि रेट ऑफ फ्लो ऑफ जो वॉल्यूम है, ये वॉल्यूम फ्लो रेट है वो कांस्टेंट रहता है for an ideal fluid. Okay बच्चों, तो ये हमने सीख लिया। स्टूडेंट्स, अब हम बात करेंगे sphygmomanometer की। ये एक ऐसी डिवाइस है जिसकी हेल्प से हम blood pressure को मेजर कर सकते हैं। इसको हम इस तरह से डिफाइन करते हैं, an instrument used to measure blood pressure dynamically is called sphygmomanometer, ठीक है। अब इसमें जो लफ्ज़ डायनामिकली यूज़ हुआ है, आप जानते हैं डायनामिक का मतलब होता है इन मोशन। तो blood pressure को आप मेजर करते हैं जब वो फ्लो कर रहा है, इन मोशन होता है, इसीलिए हम इसको बोलते हैं कि हम इसके अंदर blood pressure को मेजर करते हैं डायनेमिकली। ओके, अब इस डिवाइस को आपने अक्सर देखा होगा, डॉक्टर के पास आप जाते होंगे तो आपने blood pressure मेजर करने वाली डिवाइस देखी होगी। उसके अंदर आपको यहाँ पर एक डिवाइस जिसके अंदर मरकरी पाइप लगा होता है, जिसमें मरकरी का लेवल ऊपर नीचे आता है। यहाँ पे उसके साथ एक एयर बैग अटैच होता है जिसके साथ वो उसको एयर को पंप करता है। साथ में एक एयर बैग होता है यहाँ पर जो आपके बाजू के ऊपर यहाँ पे वो अटैच करता है। आपके बाजू जो है वो यहाँ पे वो एयर बैग लगाता है, ठीक है, और साथ में यहाँ से जो है वो एयर को इसके अंदर फिल करता है, फिल करता है, प्रेशर बढ़ता है, मरकरी का लेवल जो है वो इसे ऊपर चला जाता है।
सही है, ओके। अब वो क्या करता है, साथ ही स्टेथोस्कोप का यूज़ करता है, ये जो उसने कानों में लगाया होता है, और साथ में यहाँ पर इस पॉइंट के ऊपर उसको अटैच करता है स्टेथोस्कोप को, ठीक है। होता क्या है, साथ साथ वो एयर को ऐसे फिल करता रहता है, एयर को फिल करता रहता है, यहाँ पर जो एयर बैग है वो ऐसे फूलता रहता है और वो बाजू को ऐसे जो है ना जकड़ लेता है। अब इसके अंदर जो खून की नालियाँ हैं वो दब जाती हैं, प्रेस हो जाती हैं, ठीक है, क्योंकि इसका ये जो एयर बैग हमने बाजू पर लगाया है, इसका जो प्रेशर इसके ऊपर लग रहा है उसको हम एक्सटर्नल प्रेशर कहेंगे, और एक प्रेशर खून का है जो इनसाइड, जिसको हम सिस्टोलिक प्रेशर कह रहे हैं। जब इसका जो प्रेशर है एक्सटर्नल प्रेशर, वो सिस्टोलिक प्रेशर से, यानी हाई प्रेशर जो होता है, हाई वैल्यू जो होती है blood pressure की, उससे बढ़ जाता है, तो फिर ये जो ये जो इसकी वेसल्स होती हैं वो ऐसे कोलैप कर जाती है, वेसल कोलैप कर जाती हैं। उनके कोलैप करने से क्या होता है, उसके अंदर जो फ्लो जो फ्लो है ब्लड का वो रुक जाता है, कट ऑफ हो जाता है, ठीक है। तो अब उसमें से कुछ भी ब्लड जो है वो फ्लो नहीं कर रहा होता, इसको बढ़ाते हुए कि एक ख़ास लेवल तक ले जाता है। उसके बाद फिर वो क्या करता है डॉक्टर, आहिस्ता आहिस्ता इस वाल को ना यहाँ से रिलीज़ करता है, थोड़ी थोड़ी सी हवा उसमें से निकलना शुरू हो जाती है। जैसे ही इसमें से हवा थोड़ी थोड़ी निकलना शुरू हो जाती है तो इधर जो एक्सटर्नल प्रेशर था इस बाजू के ऊपर, वो प्रेशर ग्रेजुअली डिक्रीज करना शुरू हो जाता है। ये मरकरी का लेवल भी आहिस्ता आहिस्ता से नीचे आना शुरू हो जाता है, ठीक है। अब एक पॉइंट ऐसा आता है कि जब स्टेथोस्कोप को जो है ना यहाँ से एक आवाज़ सुनाई देने लग जाती है फ्लो की, ठीक है, यहाँ से कुछ आवाज़ सुनाई देती है, उस वक्त जो है वो यहाँ पर लेवल देख के blood pressure को वो नोट कर लेता है। ये आवाज़ कब आती है, जैसे ही जो इनसाइड सिस्टोलिक प्रेशर है और एक्सटर्नल एक्सटर्नल जो प्रेशर है दोनों एक दूसरे के बराबर आते हैं, तो ये जो इसके जो वाल हैं और ये ये जो वेसल है ये ओपन होना शुरू हो जाती है और उसमें से ब्लड जो है वो तेज़ी के साथ आगे फ्लो करता है। अब ब्लड जब तेज़ी के साथ आगे फ्लो करता है तो उसका जो फ्लो होता है वो टर्बुलेंट हो जाता है, ठीक है, लेमिनर फ्लो नहीं रहता, वो फ्लो टर्बुलेंट फ्लो हो जाता है। अब टर्बुलेंट फ्लो करता है वो आगे जा रहा है, ठीक है, वो साउंड भी प्रोड्यूस करता है, आपको यहाँ से साउंड जो है वो सुनाई देगी, राइट। तो उस वक्त आपने जैसी साउंड सुनाई देगी आपने वो वो लेवल जो है वो नोट कर लेना है, वो blood pressure आपके पास सिस्टोलिक blood pressure होगा, यानी उसकी upper value, upper maximum value. अब क्योंकि इसमें से तो ऐसा ऐसा हवा निकलती जा रही है, एक्सटर्नल प्रेशर तो और लो होता रहेगा, लो होता रहेगा, ठीक है। साथ साथ जो है वो फिर एक ऐसा पॉइंट आएगा आपके पास, क्योंकि ब्लड जब तेज़ी से आगे गुजरेगा तो उसका प्रेशर जो है वो थोड़ा सा कम हो जाता है। अब कम होते हुए एक पॉइंट ऐसा आएगा कि फिर से जो इनसाइड ब्लड के अंदर ये जो ब्लड का प्रेशर है जिसको हम डायस्टोलिक प्रेशर कह रहे थे, डायस्टोलिक प्रेशर और एक्सटर्नल प्रेशर ये दोनों एक दूसरे के साथ मैच कर जाएंगे, ठीक है। और ये कब कैसे पता चलेगा आपको मैच कर जाएंगे, जैसे ही वो मैच करेंगे दोनों तो ब्लड का जो फ्लो है वो टर्बुलेंट से स्विच हो जाएगा लेमिनर में। तो जैसे ही वो टर्बुलेंट से लेमिनर फ्लो में स्विच होगा, आवाज़ आना आपको बंद हो जाएगी। जैसे ही आपको आवाज़ आना बंद होगी, फ़ौरन से आपने उसका मरकरी का लेवल जो है वो देख लेना है, तो वो आपके पास तकरीबन अगर एक नॉर्मल पर्सन है तो उसके पास आपका 80 टॉर का blood pressure जो है वो आप मेजर करेंगे।
ठीक है। तो इस तरह से आपने दो पॉइंट के ऊपर जो है वो अलग अलग से इसका जो blood pressure है वो मेजर कर लिया। एक उसका सिस्टोलिक प्रेशर था वो तकरीबन नॉर्मल पर्सन में 120 टॉर के करीब होगा, और जो डायस्टोलिक प्रेशर है वो अप्रोक्सीमेटली 80 टॉर के करीब करीब होगा। इस तरह से आप जो है वो blood pressure को मेजर कर सकते हैं। तो बच्चों ये था हमारा आज का टॉपिक। अगर आपको कोई कंफ्यूजन है या किसी किस्म का कोई क्वेश्चन है तो कमेंट सेक्शन के अंदर आप ज़रूर पूछ सकते हैं।